दीन दियाल उपाद देह गुरपुरुशित द्याले के दिक्षान समारो के लिए आयोजित लोगो यानी प्रतिक चिन्य को सारजनिक कर दिया गया है लोगो के चैन के लिए एक प्रतियोगिता भी कराई गई थी जिसमें विजिताओं के नाम का ऐलान रविवार को प्रशासनिक भवन के कमिटी हॉल में कुलपती प्रफिसर राजे सिंग के मार्ग दर्शन में किया गया निर्णायक मंडल की ओँर से विश्विद्याले के 2 तृत्यवर्ष की च्छात्रा प्रतिश्टा-मिश्टा के लोगों को प्रतमस्थान प्रदान किया गया है यानी दिकशान समारों में प्रतिश्टा का लोगो अपनी चमक बिकेरेगा लोगों के अनावरन के बाद गुलपती प्रुसर राजे सिंग ने कहा कि नई सिक्षा नीती में आकास ही सीमा है ये प्रतियोगता भी इसी ओर इंगित करती है दिक्षान समारों को लेकर तयालिया सुरू की जा चुकी है महामहिम सहित अतीतियों के आने से लेकर जाने तक प्रबंद को लेकर समीथियां गठित की गई हैं सभी अपने कारे में लगे हैं उन्होंने बताये कि लोगों प्रतियोगता की सह समन्वेक प्रुसर वीना बत्रा कुश्वाहा डॉक्टर सर्वीश कुमार पांडे डॉक्टर प्रदीप शानी डॉक्टर दीपाश्य वास्ताओ डॉक्टर आर्ती विशुकर्मा राजलक्ष्मी मिश्वा का शक्रिय सहयोग रहा इस संबंध में गुरगपूर्णियों से बात करते हुए कुलपती प्रफ़सर राजे शिंग ने कहा हमारे संबंध कारिकरम होगा जिसमें हम अब लोगो जो हमारा है जो प्रतीक चिन है हम उसकी बारे में उसका उद्गाटन करेंगे और खोड़ा सा उसमें संबंध परिशे भी देंगे वो हमारे दिक्षान समारों का एक महत्पूर उसका आमगर होती है कि हमकिस दिशा में सोच रहे हैं और ये एक महत्पूर होने का हमारे सभी कारिकरम में उसका अस्थान होता है जो हमारा है लोगो उसके घाटन के लिए मानने कुल पच्ची से मैं लिवेदन करते हूँ उसकी पन्जवीनर प्रोफेसर सुनायादो जी दीन दयाल पाद्या गुरपूर विश्विद्याला के चालीस में दिछान समारो के प्रतीक जिन के लिए एक प्रती होगी था दीन दयाल पाद्या गुरपूर विश्विद्याले के समस्त विद्यार्थियों जो समध महा विद्याला हैं उनसे जो विद्यार्थियों सभी के बीच में आयोजिक की गई इस बार हमारे पास बहुत कम समय था और बच्चों ने फिर भी मुझे टोटल 54 प्रविष्टियां मिली जिसमें से दीन द्याल उपाद्या गुरपूर विश्विद्याले के 42 बच्चों ने और समध महा विद्याले के 12 विद्यार्थियों ने अपनी प्रविष्टियां दी थी और इस प्रतियोगिता की कुछ नियम थे जिसमें से पहला तो ये था कि सभी प्रतिभागी को विश्विद्याले या दिन द्याल पाध्या गरुपुर विश्विद्याले से संबद किसी महाविद्याले का विद्यार्थी होना आनिवारे था दूसरी इसकी शर्ट थी कि दस गुड़े 10 इंच के या दस इंच व्यास के वृत्य में उनको यह बनाना था जिसमें कि विश्विद्यालय का सूत्र वाकय आनो भद्रक्रित्वो यंतु विश्वत्त और कुल्चिन जो अपने विश्विद्यालयका है दिंद्यालुपा देयागा अकुल विश्विद्यालयका वो हवश्यर है उसमें 40 दिच्छांत या 14, 40th दिचक्व такая करदीन लिखा ह गई है और उसके साथ साथ तीन सांत्वना पुरस्कार के लिए भी बच्चों का जो है बुचैन किया गया है हुन्हारी प्रतिष्ठा मिश्रा बीए थर्ड़ियर दिन द्याल पाध्या गोरपुर विश्विद्याले की है दितिये पुरसकार भी गोरपूर विश्विद्याले के सत्यानन चौरसिया बीए सेकेंडियर को प्राप्त हुआ है। अजित कुमार विश्विद्याले को प्राप्त हुआ है। और इसमें थोड़ा सा इस बार यूनीक है। इसमें पैन और आपका ब्लू कलर का यूज हुआ है। जैसे कि पैन से कलम से हम आस्मान की उचाईयों को प्राप्त करें। कुछ ऐसा ही कंसेप्ट लिया गया है। और इसमें विश्विद्याले के प्रतीक चिन्व और चालीस को बड़े ही यूनीक वे में लिखा गया है। इस और हम लोग जो हमारे जो जजजेस थे उन्होंने कुछ इसके बारे में खास यही संकल्पना की कि यह सबसे अलग है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज हम लोग ने जो चालीसवे दिक्षान समारोह का जो लोगो है उसको लांच किया है। लोगों के बारे में मेडम बता चुकी हैं। जैसा आप देख रहे हैं हमारे इस पर ऑनलाइन भी दिखाय जा रहा है कि पैन है और ब्लू कलर है। ब्लू कलर से हमारा जो इन्वस्टी का लोगो भी है। ब्लू कलर जैसा बताया गया है कि sky को आसमान को अंकित कर रहा है आसमान का मतलब है कि कुछ ने कुछ निव एजुकेशन पॉलसी से रिलेटेड है जो एजुकेशन है निव एजुकेशन पॉलसी जो है वो sky is a limit ऐसा कहा जा रहा है जो flexibility जो आ रही है जो इसमें जो choose करने की जैसे आप सुन रहे होंगे समय credit hour है, CBS system है आप कोई भी course कहीं का भी course choose कर सकते हैं add कर सकते हैं, UGC course ने बनाए जा रहे हैं और flexibility बढ़ती जा रही है इसमें student के पास इतना scope है कि वो आसमान तक जो education में चीजें हैं वहां तक पकड़ सकता है और आगे बढ़ सकता है कहीं भी यहां बच्चा जो है गुरखपूर का बच्चा या गुरखपूर के किसी भी affiliated college का बच्चा किसी भी जगा जा सकता है अगर उसका pen उसकी पढ़ाई जो new education policy के umbrella में आ रही है अगर वो उसको अगर उसको चलेगा उस रास्ते पे तो वहां तक जाएगा यह खास बात है यह जो new education policy के अंतरगत यह पहला दिक्सान से महारो है हमने जो कुछ और भी त्यारी की हैं जैसे कि हमारे कई आप जान रहे हैं कि जो बहुत साइज सब्जेक्ट यूजी में पीजी में और पीएजडी में लागू हो शुका है cbs सिस्टम और कहीं में डिग्रिया भी दे रहे हैं तो पहली बार कुछ डिग्रियां हम ऐसी देंगे जिसमें परसेंटेज चिन्हत नहीं होगा उसमें लिखा जाएगा जिसे पुराणी डिग्रियां तो उसमें रहेगा थर्ड दिविजन से मिलेगा लेकि इसमें हम लोग करने जा रहे हैं कि ग्रेट पॉइंट देने जा र तो उसके डिग्री भी देय रहे हैं जो इसमें है बाकी आप जानते ही है इस लोगों प्रतियोकता में जिसके लीए आप लोग COVID कि आए बच्च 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 भी है पॉपुलर इवंट है हमारा सिंबोलिक अर्वोकेशन का और कन्वोकेशन के लिए मैं एक कान्फरेंस 14 दिसंबर को आयूद किया हूँ जिसमें बताऊंगा कितने गोल्ड मैडल कितनी डिग्रिया गए हम लोगे कन्वोकेशन के अच्छी त्यारी की है हम लोगे आज बिजिट किया है अगर हम लोगे इस बात की भी बिजिट किया है कि अगर महा महीं तंदर को अगर साम को रुकेंगी तो हम लोगे अपने वेस्ट हाऊसेज वहां गया है उसको रिनोवेट करा रहे हैं कि उनके अनुसार हो जाए और किचन कैसा है वो मैडम जैसा चाती हो जाके किचन अगरा में जाती है कि इन बातों की भी अब लोग चर्चा आज गिये हैं आप लोग गये थे जहां पर समारा होगा इस वार अभी तक जो हो है कि कोई 19 का प्रोटोकाल साथ नहीं फालो कर रहे हैं लोग जन्रल क्योंकि अभी कोई गौर्मिन गाइडलाइन नहीं आई है तो लगभग सासो बैंतिस चालिस लोग वहां बैठेंगे कोन कैसे बैठेगा इसकी चर्चा कल मीटिंग में की थी हमने और किसको कैसे गोल मेडल कहां दिया जाया कैसे दिया जगा लगभग हमारे जो मिनिट टू मिनिट प्रोग्राम है इसमें यह दो घंटे 45 मिन का भी है यह राजबहन भेज रहे हैं इसमें चुकी लास्ट मिन में हमने वह चेंज किया है चीफ गेस्ट चौदव को और आने बाला था पंदरह को वह पलब नहीं थे तो चीफ गेस्ट का नाम एक कल तक हम लोग भुष्णा कर देंगे लेकिन इसमें चीफ गेस्ट भी हैं डेप्टी सीम रहेंगे और गौवनर साहिबा रहेंगी तो यह लोग का अपना-पना बोधन रहेगा उसमें त्यारी कर रहे हैं और मैं सभी जो अपने छात में तरी कर दो आयरे कर दो नहीं है